अगर आप लोग गोभी की खेती पूरे वर्ष करना चाहते हैं और आप लोग गोभी का गणित समझना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए है। देखिए, जब आप लोग मौसम में खेती करते हैं तो उस समय जो रेट मिलने की संभावनाएं होती हैं कम होती हैं कि हमें बेहतर रेट नहीं मिल पाएगा। लेकिन अगर आप लोग विपरीत मौसम में जाकर के खेती कर रहे हैं तो आप लोगों को जो रेट मिलने की संभावनाएं होती हैं ये काफ़ी ज़्यादा होती हैं। गोभी की खेती बहुत ही आसान है, लेकिन उसका गणित जो होता है ये समझना बहुत ही मुश्किल होता है। इसका कारण ये है कि जो गोभी की खेती होती है इसके जो बीज होते हैं हर महीने का अलग बीज होता है और एक महीने में कई वैरायटी होती हैं और हर वैरायटी की अलग समयावधि होती है। तो ये चीज़ अगर आप जान लेंगे तो आप लोगों के लिए जो फूलगोभी की खेती होती है ये बहुत ही आसान हो जाएगी। यह कठिन ना होने पाए इसके लिए तो हम हैं, और आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे आप लोग किस महीने में कौन सी बीज डालेंगे, उसकी नर्सरी कब तैयार करेंगे, उसका पौधरोपण कब करेंगे और उसमें कौन सी वैरायटी आप लोग लगाएंगे। तो ये सारी डिटेल मिलेगी आज की इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं Dev Maurya और आप लोग देख रहे हैं Smart Kisan यूट्यूब चैनल।
किसान भाइयों, अब आप Smart Kisan की वीडियो देखने के साथ साथ कृषि से संबंधित ढेरों उपहार जीत सकते हैं, जैसे खाद, बीज, स्प्रेयर, झटका मशीन, टॉर्च, फंगिसाइड इत्यादि। उपहार प्राप्त करने के लिए आपको करना यह है कि इस वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करके अन्य किसान भाइयों तक पहुंचाएं। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें।
आप लोगों को आसानी से हम बता सके सभी प्रकार की चीज़ें, तो इस वजह से हम एक चार्ट बना लिए हैं कि अगेती, पछेती, मध्यम और उसकी नर्सरी आप लोग कब तैयार करेंगे, उसका पौधरोपण आप लोग कब करेंगे और उस समय में जिस महीने में आप करने जा रहे हैं उस महीने के लिए बेस्ट वैरायटी आप लोगों के लिए क्या हो सकती है। तो ये सारी डिटेल आज हम आप लोगों को देने जा रहे हैं। आइए सबसे पहले हम आप लोगों को बता देते हैं कि जैसे हर फसलों की अगेती, पछेती, मध्यम खेती होती है उसी तरीके से ये भी होती है। तो आइए हम सबसे पहले आप लोगों को बताते हैं बहुत अगेती खेती के बारे में। जब आप लोग फूलगोभी की खेती करने की सोचते हैं तो सबसे पहले शुरुआत होती है बहुत अगेती खेती। और जो बहुत अगेती खेती होती है इसका जो प्रोडक्शन आता है ये आपका मई और जून के लगभग में आता है और जो मई जून का रेट होता है ये काफ़ी अच्छा मिलता है। और हम आप लोगों को बता दें कि अगर आप लोग गोभी की खेती विपरीत मौसम में जा कर के करेंगे तो ऐसी परिस्थिति में जो आपकी गोभी है अगर आप रिटेल में सेल करते हैं तो लगभग 100 रुपये किलो के करीब उम्मीद रहती है बिकने की। वहीं पर होलसेल का जो रेट होता है ये 50 रुपये से लेकर के 60 रुपये प्लस तक आप लोगों को मिलने की पूरी संभावनाएं होती हैं।
अगर आप लोगों को यकीन ना हो तो आप लोग अपने निकट मार्केट में जाएं और पूछें, या आप लोग अगर गर्मियों में फूलगोभी खरीदे होंगे तो आप लोगों को पता होगा। अच्छा, ये रेट इतना ज़्यादा क्यों मिलता है? देखिए, एक तो मांग कम होती है, क्योंकि फूलगोभी आप लोग अक्सर देखते होंगे कि ठंडियों में लोग ज़्यादा खाना पसंद करते हैं, लेकिन वहीं पर गर्मियों में कम खाना पसंद करते हैं। बाज़ार में इसकी मांग कम होती है, फिर भी ये महंगी बिकती है। देखिए, कुछ ना कुछ मांग गर्मियों में भी प्रॉपर बनी रहती है, जैसे कोई कार्यक्रम हुआ, शादी विवाह वगैरह, या कोई पार्टी है, तो इस तरीके के कार्यक्रम। और कुछ लोग होते हैं शौकिया तौर पे प्रयोग करते हैं। तो जो गर्मियों में फूलगोभी की खेती की जाती है तो उसकी जो सप्लाई होती है ये बहुत ही कम होती है मांग के हिसाब से गर्मी के मौसम में या बरसात के मौसम में। तो इस वजह से आप लोगों को अच्छा रेट मिलने की भारी संभावनाएं होती हैं। तो आप लोग जा कर के इसकी खेती कर सकते हैं। और हम कई सालों से देख रहे हैं कि गर्मियों में स्टेबल रहता है फूलगोभी का रेट। आइए हम आप लोगों को सबसे पहले अपनी जो कैटेगरी है इसको बताते हैं। ये है बहुत अगेती खेती। बहुत अगेती जब आप लोग खेती करते हैं तो इसका जो प्रोडक्शन आएगा मई और जून में आएगा। इसकी नर्सरी आप लोगों को कब तैयार करनी चाहिए? देखिए, आप लोग फरवरी के अंत में जाकर के इसकी नर्सरी तैयार कर सकते हैं और इसका जो पौधरोपण करेंगे यह मार्च के समय में करेंगे। और उस समय जो लगभग तापमान औसत होना चाहिए ये 24 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए, और होता भी यही है। तो इसमें आप कौन सी वैरायटी लगाएंगे? देखिए, अगर आप लोग फरवरी में नर्सरी तैयार करते हैं और आप उसका प्रोडक्शन मई और जून में लेकर के आना चाहते हैं तो उसके लिए आप लोग पूसा मेघना है, DC 23 है, पूसा कार्तिक शंकर है, यह जो तीन वैरायटियां हैं इन्हें आप फरवरी के अंत में नर्सरी तैयार करके मार्च में पौधरोपण करके मई और जून में आप लोग इसका प्रोडक्शन लेकर के आ सकते हैं। तो ये हमारी हो गई है पहली कैटेगरी। अच्छा, आप लोगों को एक चीज़ बताते चले कि अगर आप लोग ठंडियों में फूलगोभी की खेती नहीं किए हैं तो अगर आप लोग डायरेक्ट एक नए किसान के तौर पे शुरुआत करना चाहते हैं तो हम आप लोगों से ये कहेंगे कि आप लोग थोड़ा रकबा के साथ ही शुरुआत करें, कम क्षेत्रफल में शुरुआत करें। इसका कारण ये है कि जब आप लोग विपरीत मौसम में खेती करेंगे तो जो फूलगोभी की खेती होती है गर्मियों में, उसमें कीट का बहुत भयंकर प्रकोप होता है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं अपनी दूसरी कैटेगरी पे, ये है अगेती खेती। अब अगेती जो खेती की जाती है, पहले वाले में तो हम आप लोगों को बताएं बहुत अगेती, अब जो दूसरा नंबर है ये है अगेती खेती। अगेती जो खेती होती है जब आप करते हैं तो इसका जो प्रोडक्शन आता है सितंबर अक्टूबर के आसपास आता है, और इसकी जो नर्सरी तैयार की जाती है मध्य मई से लेकर के जून के बीच में तैयार की जाती है, और मध्य जून से लेकर के जुलाई के लगभग इसका पौधरोपण किया जाता है। उस समय जो तापमान रहता है लगभग 25 डिग्री सेल्सियस के तकरीबन औसत तापमान रहता है। अब बात आती है कि अगर आप लोग मिड मई में नर्सरी तैयार करना चाहते हैं और सितंबर के लगभग आप लोग अपना प्रोडक्शन लेकर के आना चाहते हैं, तो उसके लिए कौन सी वैरायटी का सिलेक्शन करेंगे। तो यहाँ पर वैरायटी का नाम हम आप लोगों को बता दे रहे हैं। ये है अर्ली कुंवारी है, पूसा अर्ली सिंथेटिक है, पूसा गोभी 3 है, पूसा मेघना, पूसा कार्तिक शंकर। ये वैरायटियाँ आप लोग जा कर के मिड मई में नर्सरी तैयार करके अगेती लेकर के आ सकते हैं। अब जो दूसरी कैटेगरी है वो भी अगेती में ही आती है, लेकिन इसका जो प्रोडक्शन होता है अक्टूबर और नवंबर के लगभग होता है और इसकी जो नर्सरी तैयार की जाती है यह जून और जुलाई के लगभग तैयार की जाती है और जुलाई के अंत से लेकर के अगस्त के आसपास में जो है इसकी जो रोपाई होती है ये कर दी जाती है और आपका जो प्रोडक्शन आता है अक्टूबर और नवंबर में आता है। और ये जो औसत तापमान की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को लगभग 20 से 25 डिग्री सेल्सियस उस समय तापमान रहता है। और जो आपकी वैरायटी है उसमें आप लोग चयन करेंगे पूसा कार्तिकी, पूसा दीपाली, पंत गोभी 2। तो ये वैरायटी आप लोग सिलेक्शन करेंगे अपने अक्टूबर के प्रोडक्शन के लिए, जिसमें जो आप लोगों की नर्सरी तैयार की जाएगी यह जून और जुलाई में तैयार की जाएगी। अब हम बात करते हैं मध्यम अगेती की। मध्यम अगेती में अगर आप लोग खेती करने जा रहे हैं तो इसकी जो नर्सरी होती है यह जून के लास्ट और जुलाई के आसपास इसकी तैयारी की जाती है नर्सरी की, और वहीं पर सितंबर में इसका पौधरोपण किया जाता है। और उस समय जो औसत तापमान होते हैं लगभग कम हो जाते हैं, क्योंकि ठंडी आने वाली होती है, बरसात जाने वाली होती है। तो जो टेम्परेचर उस समय रहता है लगभग 16 से 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास। ये औसत तापमान की यहाँ पर बात की जा रही है। और इसमें जो आप लोग वैरायटी का सिलेक्शन करेंगे ये है improved Japanese 12C, Pusa hybrid 2, Pusa Sharad, Pant Gobhi 4। ये वैरायटियां हैं जो आप इस कैटेगरी में मध्यम अगेती में लगा सकते हैं। अब जो हमारी अगली कैटेगरी है वो है मध्यम पछेती। मध्यम पछेती में जब आप लोग जाते हैं तो इसका जो प्रोडक्शन होता है दिसंबर और जनवरी में होता है और इसकी जो नर्सरी तैयार की जाती है अगस्त और सितंबर के बीच में इसकी नर्सरी तैयार की जाती है। इसका जो पौधरोपण होता है सितंबर और अक्टूबर के बीच में किया जाता है और उस समय जो तापमान होते हैं ये काफ़ी कम आ चुके होते हैं। मध्यम पछेती में आप लोगों को बहुत सारी कैटेगरी मिल जाती है, क्योंकि फूलगोभी की खेती का समय आ चुका होता है। ऐसे में कई सारी वैरायटियां आप लोगों को आसानी से मिल जाती हैं। यहाँ पर जो वैरायटियां हैं ये है पूसा सिंथेटिक, पूसा शुभ्रा, पालम उपहार, KT 25, Pant Shubhra, Shubhra Himjyoti, PB gent 35, Pusa Pahuja, Pusa Sukriti. अब ये जो वैरायटियां हैं ये मध्यम पछेती के अंतर्गत आप लोग कर सकते हैं। अब वहीं पर जो हमारी अगली कैटेगरी है ये आती है पछेती खेती में। तो पछेती खेती जो इसकी होती है ये जनवरी से मार्च के बीच में इसका प्रोडक्शन लिया जाता है और इसकी जो नर्सरी तैयार की जाती है अक्टूबर लास्ट के करीब तैयार की जाती है और इसका जो पौधरोपण किया जाता है ये नवंबर और दिसंबर के आसपास इसका पौधरोपण किया जाता है और इसका जो प्रोडक्शन होता है जनवरी से लेकर के मार्च के बीच में होता है। और इसमें जो वैरायटियाँ आपकी आती हैं ये है snowball 16, Pusa snowball first, Pusa snowball K1। ये जो वैरायटियाँ हैं आप लोग लगा सकते हैं अगर आप लोग पछेती खेती इसका करना चाहते हैं तो। आइए अब बात कर लेते हैं कि अगर कोई एक बीज है जिसको हम जुलाई में नर्सरी तैयार कर सकते हैं और अगर जुलाई की बजाय हम उसे अगस्त और सितंबर में नर्सरी तैयार कर दें तो क्या होगा। देखिए, जो आपका प्रोडक्शन होता है इस पर बहुत ही विपरीत असर पड़ेगा। ऐसे में आप लोगों को ये समस्या देखने को मिलेगी, आप लोग गोभी की खेती तो करेंगे लेकिन ऐसे में जो उसका प्रोडक्शन आएगा सही नहीं आएगा, जिसकी वजह से आपको घाटा हो जाएगा। तो ऐसी परिस्थिति में जो वैरायटी जिस महीने के लिए होती है उस वैरायटी की नर्सरी आप लोगों को उसी महीने में डालनी चाहिए। तो ये था गोभी का गणित। अब अगर आप लोग इस वीडियो को सही से समझ नहीं पाए होंगे तो क्योंकि इसमें ज़्यादा डाटा दिया गया था, तो आप लोग इस वीडियो को दोबारा देखें और एक पेन कॉपी लेकर के एक लिस्ट आप लोग बना डालिए। और जब आप लोग लिस्ट बना डालेंगे तो ऐसी परिस्थिति में आप लोगों को और आसानी से समझ में आ जाएगा और आप लोग फूलगोभी की जो खेती होती है इसे सही मौसम में करने के साथ साथ विपरीत मौसम में भी आप खेती कर पाएंगे और आप लोगों को जो फूलगोभी का रेट होता है ये काफ़ी अच्छा मिलेगा। लेकिन हम नए किसानों को ये सलाह देना चाहेंगे कि अगर आप लोग विपरीत मौसम में खेती करने जा रहे हैं, जैसे बरसात में या आप लोग गर्मी में फूलगोभी की खेती करने जा रहे हैं, तो आपके पास इस अनुभव का होना ज़रूरी है कि फूलगोभी के जो पौधे होते हैं ये कैसे बढ़ते हैं और आप लोगों को उनकी देखभाल कैसे करनी होती है। एक नए किसान के तौर पे आप लोग कम क्षेत्रफल में ही इसकी शुरुआत करें। तो कई किसान भाइयों को ये प्रश्न आ रहे थे कि हम गर्मी में फूलगोभी की खेती करना चाह रहे थे, तो इस वजह से हम इस वीडियो को लेकर के आए ताकि आप लोगों के लिए जो फूलगोभी की खेती होती है ये काफ़ी आसान हो सके और आप लोग विपरीत मौसम में जाकर के खेती करके अच्छा पैसा कमा सकें। हमारा हमेशा से उद्देश्य रहा है, जो किसान हैं, खेती तो सब लोग करते हैं लेकिन बात होती है रेट मिलने की, तो जो रणनीतियाँ होती हैं उनको साथ बना करके आप लोगों को चलना चाहिए, जिससे जो आपका प्रोडक्शन है उस समय आए जब मार्केट में रेट मिल रहा हो। तो आज की वीडियो को हम सब यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।